Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. अक्सर हम अपने जीवन में तय लक्ष्यों को इसलिए हासिल नहीं कर पाते हैं क्योंकि हमारे प्रयास की दिशा सही नहीं होती है। विराम। वास्तव में जब तक हम यह बात नहीं समझेंगे कि परिस्थिति जीवन नहीं है और जीवन परिस्थिति नहीं है, तब तक हमें सफलता की कुंजी नहीं मिलेगी। विराम। दरअसल जीवन उसे कहा जाता है जिसे मौत छू न सके, जहाँ कोई दुख, निराशा, कुंठा या उदासीनता न हो। विराम। परिस्थितियों को मौत छू सकती है, लेकिन जीवन को नहीं। किंतु दुख की बात है कि हम परिस्थितियों को ही जीवन मान बैठते हैं, इसीलिए उनसे बंध जाते हैं। विराम। यह बंधन ही हमें भयभीत, आसक्त और परेशान कर देता है। विराम। यदि हमें इन दोनों का भेद समझ में आ जाएगा तो सभी दुखों की समाप्ति हो जाएगी। पैरा चेंज। भय और आसक्ति का अभाव हमारे चित्त को सभी दोषों से मुक्त कर देगा, जिससे चित्त को चैतन्य स्वरूप में प्रतिष्ठित होने का अवसर मिलेगा और इस स्वरूप में होने से सब दुख सदा के लिए दूर हो जाएँगे। जब तक हमें इस बात का ज्ञान नहीं होगा, तब तक बदलती परिस्थितियों के साथ हम स्वयं को भी बदलता हुआ मानते रहेंगे। Para change. परिस्थितियों को यदि हमने जीवन मानने की भूल की तो वे हमें परेशान करके जीवन में कई अड़चने डालेंगी। विराम। इस बात को समझने के लिए हमें प्रतिदिन अभ्यास करने की आवश्यकता है। विराम। जो गलत अभ्यास हमें पड़ गया है कि अमुक परिस्थिति उत्पन्न होगी, फिर हम सुखी होंगे, तो इस गलत अभ्यास को मिटाने के लिए मेहनत करने का नाम ही सफलता है। विराम।
परिस्थितियाँ तो आने जाने वाली हैं, फिर चाहे वह हर्ष की हो या शोक की, रोग की हो या निरोग की, सुख की हो या दुख की। विराम। दुखद परिस्थितियों को हम चाहकर भी रोक नहीं सकते, क्योंकि वे प्राकृतिक हैं तो फिर उनके भंवर में क्यों फंसना। सभी परिस्थितियों में समान रूप से व्यवहार करें और जीवन का परम आनंद उठाएँ। यही अध्यात्म का चरम है और मोक्ष पाने का मार्ग भी। स्टॉप।